दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, चौदह दिनों के लिए बढ़ाई गई पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren की न्यायिक हिरासत। झारखंड के एक्स सीएम hemant soren की मुश्किलें बढ़ती ही जा रही हैं। पीएमएलए की विशेष अदालत ने जमीन घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में झारखंड के पूर्व सीएम hemant soren की न्यायिक हिरासत चौदह दिनों के लिए बढ़ा दी है। खबर है कि अब चार अप्रैल तक hemant soren रांची के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में ही रहेंगे। हजारीबाग में सड़क हादसा, चार लड़कियों को कुचला बेकाबू ट्रक। टाटीझरिया थाना इलाके के खैरा बरकट्टा सड़क पर प्राथमिक विद्यालय कारी चट्टान भवन के समीप गुरुवार की सुबह लगभग साढ़े छह बजे बेकाबू अवैध बालू लदे मिनी हाइवा की चपेट में आने से चार युवतियां और एक महिला जख्मी हो गई हैं। इनमें से दो की गंभीर स्थिति को देखते हुए इलाज के लिए रिम्स रेफर कर दिया गया है। झारखंड में 24 मार्च से एक बार फिर आसमान में छाए रह सकते हैं बादल। झारखंड में 24 मार्च से एक बार फिर आकाश में बादल छाए रह सकते हैं। खबर है कि होली के दिन 26 मार्च को भी आकाश में बादल छाए रहने का अनुमान है। बता दें कि बंगाल की खाड़ी में मौसम से आए बदलाव के कारण झारखंड के कई जिलों में पिछले तीन चार दिनों से बारिश हो रही है। आकाश में बादल छाए हुए हैं। ईडी के खिलाफ झारखंड पुलिस के एक्शन पर हाईकोर्ट ने लगाई रोक। झारखंड हाईकोर्ट ने पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren द्वारा दायर एससी एसटी मामले में रांची पुलिस द्वारा प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारियों को नोटिस जारी करने पर अगले आदेश तक रोक लगा दी है। खबर है कि इसके अलावा राज्य सरकार को एक सप्ताह में इंटरलोक्यूटरी एप्लीकेशन पर अपना जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। झारखंड नगर पालिका परीक्षा की आंसर की हुई जारी। जेएसएससी यानी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग, झारखंड नगर सेवा आयोग प्रतियोगिता परीक्षा 2024 के लिए अंतिम उत्तर कुंजी जारी कर दी गई है। बता दें कि जो उम्मीदवार एग्जाम के लिए उपस्थित हुए थे वे अब आधिकारिक जेएसएससी की वेबसाइट J S S C dot N I C dot I N से उत्तर कुंजी डाउनलोड कर सकते हैं। जेएमएम की पूर्व विधायक सीता सोरेन को मिली जेड श्रेणी की सुरक्षा। झारखंड मुक्ति मोर्चा के पूर्व विधायक सीता सोरेन को केंद्र सरकार ने जेड श्रेणी की सुरक्षा प्रदान की है। बता दें कि बीते दिनों जहां सीता सोरेन ने 19 मार्च को जेएमएम से इस्तीफा देने के बाद बीजेपी ज्वाइन कर लिया था। जेड श्रेणी में 22 कर्मियों की सुरक्षा होती है, जिसमें चार छह एनएसजी कमांडो और पुलिसकर्मी शामिल होते हैं।
सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस नामांकन टेस्ट आज झारखंड में संचालित जिला स्तरीय 80 मुख्यमंत्री उत्कृष्ट विद्यालयों में एडमिशन के लिए आज प्रवेश परीक्षा आयोजित की जाएगी। खबर है इस प्रवेश परीक्षा में झारखंड के छत्तीस हजार दो सौ तीस छात्र शामिल होंगे। बता दें कि प्रवेश परीक्षा के लिए विद्यार्थियों को प्रवेश पत्र उपलब्ध करा दिया जाए, जहां करा दिया गया है। प्रत्येक एडमिट कार्ड में परीक्षा सेंटर की संपूर्ण जानकारी उपलब्ध है। रंगों का त्यौहार होली के दौरान झारखंड में बिजली आपूर्ति दुरुस्त रखने के निर्देश। झारखंड राज्य बिजली वितरण निगम यानी जेबीवीएनएल ने रंगों के त्यौहार होली में बिजली आपूर्ति दुरुस्त रखने के निर्देश दिए हैं। खबर है कि इसके लिए झारखंड के सभी सप्लाई ऑफिसों को निर्देश भी जारी कर दिया गया है। इसमें कहा गया है कि होली में किसी प्रकार की बिजली की कमी नहीं होनी चाहिए। टेक्निकल फॉल्ट को भी दुरुस्त करने का निर्देश दिया गया है। बड़ी खबर है, रेलवे में निकली 9000 से अधिक पदों पर वैकेंसी। भारतीय रेलवे द्वारा टेक्नीशियन के अलावा अलग-अलग पदों पर भर्ती निकाली गई है। खबर है कि रेलवे ने 9000 से अधिक पदों पर भर्ती निकाली है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार रेलवे की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस भर्ती प्रक्रिया की अंतिम तिथि 8 अप्रैल 2024 तय की गई है। जो भी इच्छुक और योग्य उम्मीदवार इन पदों के यहाँ इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं, बता दें कि जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए आवेदन शुल्क पाँच सौ रुपये निर्धारित किया गया है। साथ ही एससी एसटी उम्मीदवार जहां कैटेगरी के उम्मीदवारों के लिए ढाई सौ आवेदन शुल्क निर्धारित किया गया है। एसबीआई ने चुनाव आयोग को सौंपा सीरियल नंबर के साथ चुनावी बॉन्ड के सारे विवरण। सर्वोच्च न्यायालय की फटकार के बाद स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने चुनावी बॉन्ड पर सारी जानकारी चुनाव आयोग को सौंप दी है। खबर है कि डेटा में बॉन्ड के लिए सभी इंपॉर्टेंट अद्वितीय नंबर शामिल हैं, जो दानकर्ताओं को प्राप्तकर्ता राजनीतिक दलों के साथ मिलान करने में हेल्प करेंगे। खबर है कि सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई, जी हां, एसबीआई ने सुप्रीम कोर्ट में अनुपालन का हलफनामा दाखिल किया है। हलफनामे के एक बिंदु में लिखा है, सम्मानपूर्वक यह प्रस्तुत किया जाता है कि एसबीआई ने अब सभी विवरणों का खुलासा कर दिया है और कोई भी विवरण पूर्ण खाता संख्या और केवाईसी विवरण के अलावा प्रकटीक जी हां प्रकटीकरण से रोका नहीं गया है।
रेलवे बोर्ड के आदेश पर जुलाई से होगा बड़ा बदलाव। रेलवे बोर्ड की ओर से ट्रेनों में बड़े बदलाव को मंजूरी दी गई है। इस बदलाव के बाद ट्रेनों की पेंट्री कार में जून महीने के बाद यात्रियों के लिए नाश्ता और खाना नहीं बनाया जाएगा। पेंट्री कार में मात्र ज़्यादा ज़रूरत पर ही पानी गर्म किया जा सकेगा या चाय आदि बनाई जा सकेगी। खबर है कि रेलवे स्टेशनों के आसपास के आईआरसीटीसी के बेस किचन भी बंद हो जाएंगे। इस बदलाव के बाद आईसी जी हां आईआरसीटीसी की ओर से क्लस्टर पर पेंट्री कार को ऑपरेट किए जाने की तैयारी चल रही है। यहां पर तैयार होने वाला नाश्ता और खाना ट्रेन में सफर करने वाले यात्रियों को सर्व किया जाएगा। अभी semi high speed train Vande Bharat में इसी तरह की व्यवस्था है। वंदे भारत ट्रेन में गर्म पानी की व्यवस्था रहती है। बाकी सभी चीज़ें ट्रेनें पहले तैयार होने के बाद यात्रियों को सर्व की जाती है। रेलवे बोर्ड के आदेश के बाद जुलाई से ट्रेनों में खान पान का पूरा सिस्टम बदल जाएगा। बता दें कि नए सिस्टम के तहत ट्रेनों में किसी भी रूट की ट्रेन में क्वालिटी फूड उपलब्ध कराए जाने की तैयारी है। अलग अलग एजेंसियों को पेंट्री कार को ऑपरेट करने की जिम्मेदारी दी जाएगी। किसी भी एजेंसी के पास एक ही रूट की पाँच से सात ट्रेनों की जिम्मेदारी होगी। एक रूट की जिस भी एजेंसी को जिम्मेदारी दी जाएगी, वो स्टेशन के आसपास अपना बेस किचन तैयार करेगी। यहाँ से खाना और नाश्ता तैयार करके ट्रेनों में सप्लाई किया जाएगा। भारत सरकार ने किया एनआरआई मतदाता से इस बार मतदान करने का आग्रह। देश में अगले महीने से होने वाले चुनावी त्योहार को लेकर देश में हर्षोल्लास का माहौल है, जहां अब 18वीं लोकसभा चुनाव से पहले भारत सरकार ने सभी गैर निवासियों यानी एनआरआई से अपना वोट डालने का आग्रह किया है। खबर है कि चुनाव 19 अप्रैल से शुरू होकर सात चरणों में होंगे और नतीजे 4 जून को घोषित किए जाएंगे। इसके साथ ही एक्स पर एक पोस्ट में प्रेस सूचना ब्यूरो ने जानकारी देते हुए लिखा है कि सभी एनआरआई मतदाताओं से इस लोकसभा चुनाव में वोट डालने का आह्वान और एनआरआई मतदाता आम चुनाव में कैसे भाग ले सकते हैं, इसकी जानकारी के लिए चरण दर चरण मार्गदर्शिका साझा की। खबर है कि चुनाव आयोग के अनुसार एक विदेशी मतदाता एक भारतीय नागरिक हैं जो रोजगार, उच्च शिक्षा या विभिन्न कारणों से दूसरे देश में रह रहा है और उसने उस देश की नागरिकता हासिल नहीं की है। वे अपने भारतीय पासपोर्ट पर सूचीबद्ध पते पर मतदाता के रूप में पंजीकरण कराने के पात्र हैं। गौरतलब है कि 2010 से पहले एनआरआई को आम चुनाव में वोट डालने की अनुमति नहीं थी।
गूगल की ओर से आया बड़ा अपडेट, करोड़ों यूजर्स पर मंडरा रहा खतरा। गूगल ड्राइव की लोकप्रियता किसी से छुपी नहीं है। आज के समय में हर इंटरनेट यूजर का डेटा गूगल ड्राइव पर उपलब्ध है। इस प्लेटफॉर्म पर फोटो से लेकर मैसेज तक ढेर सारा डेटा मौजूद है। ऐसे में अगर ये डेटा लीक हो गया तो क्या होगा? दरअसल गूगल ने एक चेतावनी जारी की है, जिसमें बताया गया है कि गूगल ड्राइव यूजर्स पर खतरा मंडरा रहा है। गूगल ने स्पैम को लेकर सावधान रहने को कहा है। कई मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि अगर आप गूगल ड्राइव का इस्तेमाल करते हैं तो आप हैकिंग का शिकार हो सकते हैं। निर्दोष उपयोगकर्ता मैलवेयर और फिशिंग हमलों के शिकार बन सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार गूगल ड्राइव पर गूगल अकाउंट यूजर्स को एक संदिग्ध फाइल भेजी जा रही है। कुछ उपयोगकर्ताओं ने शिकायत की है कि उन्हें अपने गूगल खाते पर फाइल प्राप्त करने का अनुरोध हुआ है। जी हाँ, अनुरोध प्राप्त हुआ है। इसके बाद गूगल ने पुष्टि की है कि उसे इस स्पैम अटैक की जानकारी है। इसके साथ ही कंपनी ने कहा कि अगर किसी को ऐसी कोई संदिग्ध फाइल मिले तो उसे स्पैम कैटेगरी में मार्क कर दें। गूगल ने कहा कि अगर आप आपने किसी संदिग्ध फाइल उम्मीद के लिए मंजूरी दी है तो उस लिंक या दस्तावेज पर क्लिक न करें। कोविड 19 के बाद बढ़े हार्ट अटैक, एक्सपर्ट ने माना कोरोना वायरस कर सकता है दिल को खराब। पिछले कुछ समय में दिल का दौरा पड़ने से होने वाली मौतों में काफी वृद्धि देखी गई है। विशेषज्ञ इस अचानक उछाल के कारणों की तलाश कर रहे हैं और अब एक नए शोध से चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। स्टडी बताता है कि कोरोना संक्रमण दिल को अस्थायी रूप से नुकसान पहुंचा सकता है, जिससे भविष्य में दिल का दौरा पड़ने का खतरा बढ़ जाता है। जर्नल सर्कुलेशन में प्रकाशित एक नए स्टडी में पाया गया है कि कोरोना वायरस सीधे दिल के टिश्यू को संक्रमित किए बिना भी दिल को नुकसान पहुंचा सकता है। शोधकर्ताओं ने कोरोना से जुड़ी गंभीर फेफड़ों की स्थिति एक्यूट रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम वाले लोगों के दिलों को हुए नुकसान का अध्ययन किया है।